हमारे चैनल ग्यान दा ट्रेसर, सब्सक्राइब करने के बाद आप ये बेल आइकन दबाएंगे तो हमारे जितने भी अप्लोडस हैं, जितने भी पॉपलर अप्लोडस हैं, वो आपके पास आउटमेटिक मिलते चले जाएंगे और साथ में आपको मिलेंगे हमारे सारे पॉपले चैनल जिसे देखकर आप इंटर्टेन होगे आप सब का हमारे चैनल ग्यान दाटरेजर पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि अक्षेत रित्या के दिन मेथुन राशी और सेही राशी के जात्तकों को क्या खरीदना चीए कौन से उपाई करने चीए क्या दान करना चीए कि उनका पूरा साल अच्छा रहे सुक संबदा और लक्षमी से घर भरा रहे इस साल अक्षेत रित्या पढ़ रहा है साथ मई को अक्षय तृत्या का अपना महत्व है आप सब शानते हैं अक्षय तृत्या सुकल पक्ष के तृत्या तिति में जब सुर्य और चंद्रमा अपने उच्छे प्रवाव में होते हैं तब अक्षय तृत्या मनाया जाता है अक्षेत रित्या को सबसे शुबतिती माना जाता है इस दिन कोई पंचांग नहीं देखा जाता है किसी चीज के मुहरत कर देख लिए सारे के सारे जो पल है जो च्छन है वो औस्पिसियस च्छन होते है हिंदू पंचांग के अनुसारवी से बेहत शुब माना गया है इस दिन लोग सोना खरीते हैं सबसे ज़्यादा खरीदारी सोने की होती है क्योंकि अक्षेत रित्या के दिन सोने की खरीदारी लाबकारी माने जाती है इस दिन किसी भी राशी के लोग कोई भी राशी का जात तक भगवान विश्णु और मलक्षवी पूजा करते हैं तो उन्हें मनोवांचित फल पराप्त होते हैं इसे दान का भी खास मत हुए आप पूलर दान कीजिए पंका दान कीजिए प्याव दान कीजिए मिष्ठान पानी कुछ भी दान कर सकते हैं ये सारी चीज़े मई के महिने में जरूत की चीज़े हैं तो ये दान करने से आपको अक्षए कुन मिलता है अब इस वीडियो हम बात कर रहे हैं मिफून राशी की और साथ में सीऊं राशी की तो मीथून राशी के जो जातक हैं वो बुद्ध की राशी है तो बुद्ध की राशी मीथून में जिनका चिन्म हुआ है उन्हें मूं की दाल दान करना चीए अक्षत रित्या के दिन कांसे के बरतन में हरा कपड़ा लपेट कर पूजास्थर में रखे हैं इससे राशी स्वामी के सिती बजबूत होती है और सुख और धन बढ़ेगा मिथून राशी के जातकों के लिए दुपईयावान, कार और अनमशनरी क्रे करने का सबसे शुब समय है आप खरिदारी कर सकते हैं मिथून राशी के जातक वस्त्र और चांदी के सिक्क्यों और गहनों की खरीदारी करें इसके लावा अक्षेत रित्या पर स्रीविश्णू सहसरणाम का पार्ट करें गरीबों को वस्त्र और मूं का दान दीजिए मूं का जो दाल होता है वो अब सिह राशी सुर्य की सिह राशी में जिनका जन्म हुआ है उन्हें अक्षेत रित्या के दिन सबसे पहले उगते हुए सुर्य को जल देना चीए इसके बाद गुड़ का दान दीजिए किसी बरतन में समुंदरी अत्वा सेना नमक डाल कर घर में गुमाए और इसे पूजा अस्थान में कहीं रखती है स्वास्त और धन का लाव बढ़ेगा सिह राशी के चातक ग्रेह सच्चा जो भी घर में सजाने के जो समान है और अन्य सजावती उपकरन है जैसे कलात्मक्षित हो गया मुर्तियां हो गई ये सब चीज़े आप खरीज सकते हैं ये आपको बहुत फलेगा सिह राशी के जातकों को सिह आदित हुर्देस्तोत्र का पाठ करना चीए फूल का दान करें गरीबों को भोजन कराएं सिह राशी के जातक अक्षयत रित्या कर दें सोने के गहनों की खड़ीदारी करें ये आपके लिए बहुत शुब होगा तो धन्यवाद आप सबका हमारी चैनल पे स्वागत हैं आप हमारी चैनल पे सबस्क्राइब करें और अपने कमेंट देशिए और हम जाएंगे ये आपको हमारी वेडियोद अच्छी लगें तो आपने श्यायर करतीजिए खिल्यवाद